थांक यू टेली खजाना को और मेरे देखने वाले फैंस को मैं भी बहुत excited हूँ आप सब लोगों से मिलने के लिए और ये मौका मुझे जो दिया है वो रश्मी शर्मा जी ने दिया है रश्मी शर्मा प्रडक्शन ने दिया है और साथ साथ कलर्स टीवी ने दिया है थांक अधिये है तो उसकी माँ बन करके आ रही हूँ जो के पारलेल लीड है वो लड़का और क्यूंकि उसके पापा नहीं है मेरे हस्बन नहीं रहे है तो उसकी माँ उसकी बहुत ही ज़ाए रहा सबर्दस सपोर्टिव है तो सबसे में फॉर्स इंट्रेक्शन काचा रहा है शो के सब्सक्राइब काया है यंग्स्टर भी काम करें इसमें तो उनसे आपकी इंट्रेक्शन कैसे है सुहागन की जो टीम है वो बहुत ही पयारी है और बहुत ही फैमिलियर है बहुत ही ग्राउंड टू अर्थ है वो लोग मैंने जब फर्स दे आई तो वो मुझे ऐसा लगा ही नहीं कि मैं किसी और शो में एंट्री ले रही हूँ और मतलब मैं कैसे इन से मिक्स अप होंगी मैं कैसे कारेक्टर अपना पोट्रे कर पाऊंगी बट फर्स देस ही वो इतने जल्दी जलप हो गए सारे के सारे इवन डिरेक्शन टीम में पवंसर, सीमा मैं बहुत ही कमफर्टिबल थे सारे के सारे तो मुझे बिलकुल ही टाइम नहीं लगा और बहुत मजा आगा है काम करते वे आपकी बात के तो आप कभी भी अगर आपका नाम लिया जाता है सबसे तरह सब नीलो नहीं बोलते सब भाबो बोलते आप कितनी खुशे मिलती कि इतना अच्छा शो कर लिया आप जिससे आज भी लोग उतना ही पसंद आते देखने रियली थांक यू वेरी मच क्योंके बहुत किसमत वाले होते हैं जिनको ऐसे किरदार नसीब होते हैं आइ तिंग मैं बहुत ही भागिश आली हूँ कि मेरा पहला शो और पहला किरदार लोगों ने इतना पसंद किया और रियली उसी किरदार की वज़े से उसी प्यार के वज़े से मैं आज भी काम कर रही हूँ और आप लोगों के बीच आ रही हूँ और ऐसी ही उमीद करती हूँ कि मैं ऐसी ही काम करती रहूँ आप लोगों के बुलते ना एक्सपेक्टेशन पर खरी उतरूँ और हर करेक्टर के साथ इनसाफ कर सको हाँ बिल्कुल होती है आज भी जो परिवार है दिया और बाती का आज भी हम मिलते हैं मिलते मतलब फोन पे बाते होती रहती है मैसेज़िस होते और कभी मौका मिलता है तो जरूर मिलते हैं मतलब वो परिवार अभी भी है वो परिवार टूटा नहीं दिपिका का भी नया शो आया मैं उसको बहुत-बहुत बधाया दूँगी बहुत-बहुत शुपकाम नहीं दूँगी कि वो बहुत आगे बड़े और मंगल लक्षमी जो है उसकी बहुत आगे जाए और मुझे पता है उसका मुझे पूरा भरोसा है वो बहुत-टार के साथ बहुत अच्छी से इनसाफ करेगी भाब हो और उनकी संभिया का जो शो है साथ में आ रहे साथ में एंट्री लिया दोनों है यस देखिए ना दोनों ही साथ में एंट्री ले रही है इसलिए मैं Color Channel को बहुत-बहुत धनिवाद देती हूँ, thank you very much. आपकी एंट्री कापी रॉयल होने वाली है, यह रॉयल तो नहीं, लेकिन एक बहुत ही सिंप्लिसिटी के साथ होगी, और एक बहुत ही अच्छी एंट्री है, जो मैं भी डिस्क्लोज नहीं करना चाहती, sorry, but आप लोग देखेंगे, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा. अगरो आप सिराणाज, आपको कापी टाइम से इंडिस्टी में काम करें, तब से अपनी कुछ बदलाव है, तो आपको लगे कापी चेंज हो गया है? हाँ जी, बिलकुल चेंज हो गया है, थोड़ा फास्ट हो गया है, पहले हम लोग बहुत ही रिलाक्स में करते थे, वोक्शॉप्स होती थी, बहुत रिहसल्स करते थे, बट क्योंकर आज टाइम नहीं मिल पाता है, मंडी टु संदि शोउज एपिसोफ ऑन एर होते हैं, उसमें डिरिक्टर के पास भी प्रशर होता है, प्रडक्शन पर भी प्रशर होता है, आर्टिस्टों पर भी प्रेश्र होता है, बट फिर भी ताइंक्स, आज के जो प्रफिंग पावर है उनकी कि वह बहुत जल्दी ग्रास करते हैं अपने कारेक्टर को और बहुत अच्छे से निभाते हैं रिली हाट्स ओफ पहले कि शोर्स होते थे आठ साल नौ साल गुष्ट थे चलते हैं अब काफी काम टाइम में चलते हैं अब को कहले पर एक स्टोरी की ईश्या है जिस वज़े से नहीं चल पाती है जो ओडियन्स ने काफी OTT प्लेटफॉर्म लेगों इस देख से शोर्स की देख पाती हैं तो लोगों के पास एक ही चैनल था या दो चैनल थे या चैनल थे या चैनल थे या चैनल थे या चैनल थे बट आज मेरे काल से हंड्रिट के उपर उनके पास उप्शन है उसके बाद भी अगर आप इतना चलते हो तो that means hats off है आपकी मैनत है और आपकी स्टोरी में पकड़ ह कोई चैनल के साथ कोई चैनल के साथ कोई चैनल करने के लिए मेरा कभी किसी के साथ कोई चैनल नहीं होता मैं बिल्कुल परिवार की तरह ही ट्रीट करती हूं और उमीद करती हूं वो लोग भी मुझे ऐसे ही ट्रीट करें तो रियली ऐसा कोई चैनल नहीं है बस हम यह चात समय इस वेरी नाइस, मेरा उनके साथ अभी कोई सीन नहीं हो पाया है बट मैं जब ऐसी मिली थी उनसे तो इस वेरी नाइस, वेरी गुड़ यूमिन बीज और काम करेंगे तो मा बेटे दोनों अच्छा ही करेंगे अपने भावों की जो ओडियन्स और देखना चाहती हैं, मैं अपनी जितनी भी ओडियन्स है जो भावो को बहुत ही प्यार करती है, मैं उनसे भी यही कहूंगी कि शांती देवी को भी बिलकुल आप देखे सुहागन में आ रही हैं आपके बीच में एक बहुत ही प्यारा सा क सीज ले करके उसे ज़रू सुनिए और देखी थांकियो अपने लेंगे आप